दोस्तो नमस्कार कैसे हैं आप सबी लोग बहुत बहुत स्वागत है अभिनंदन हैं मैं हूँ डॉक्टर ललित और जिसका था आपको इंतिजार जो देख रहे हैं उपर मेरे यूपिटेट, यूपिटेट, एस्टेट, मैथमेडिक्स, कम्प्लीट बहच, इस रण योधा बहच को लेकर मैं आपके समक्ष प्रस्तोत हूँ इस पूरे बहच में हम कम्प्लीट स्टैप बाई स्टैप सभी सवालों को करेंगे सभी चेप्टर बाई स्टडी आपके तो इसके लिए मैं आपको बता दूँ, मैं लेकर चलता हूँ, अपनी PPT पर आपको दिखाता हूँ, हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं और क्या-क्या इस कोर्स की खास बात होने वाले हैं, तो चलो देख लेते हैं एक बार इस कोर्स का क्या है सीन, आपको बता दे दोस्तो, यूपी टेट 2023 का नियू सलेबस पैटर्न के आधार पर जो भी पर सलेबस बना है उस पर मैं आपको यहाँ पर स्टड़ी करा हूँ है साथ में यूटेट को भी कवर करेंगे सूपर टेट को भी इस पूरे बैच में हम मैथामाटिक्स में कवर करेंगे जो कॉमन टॉपिक होंगे उनको एक साथ फिर उसके बाद हम उनको अलगल ही कर देंगे तो अगर आप प्रिप्रेशन करें में से किसी के तो बेफिकर हो जाईए और आपको मिलेगा कम्प्रीट सॉलूशन आपके मैथामाटिक्स का जैसा आप जानतें CDP 30 नंबर का होता है Language 1 जो आप चूज करें Hindi, English, Sanskrit जो भी आप चूज करें 30 नंबर साथ में Language 2 30 नंबर Mathematics 30 मार्क्स का होता है और EBS भी 30 मार्क्स का होता है तो यहाँ पर मैं Mathematics को इस बैच में कवर करूँगा, EBS को मैं दूसरे बैच में बाकी सभी वी से भी कवर होंगे लेकिन मैं अपने Mathematics की बात करता हूँ यहाँ पर आपको मैं Mathematics का complete syllabus कराने वाला हूँ जिसमें मैं आपको बता दूँ हम पढ़ने वाले क्या क्या है और यह बैच होगा आपका रड़ी होधा बैच जिसमें आप chapter wise study करेंगे एक zero class to hero class होगी जिनको बिल्कुल भी नहीं आदा बिल्कुल starting से मैं शुरू करूँगा morning में सुबा 6 a.m यह class होगी चुबा 6 बज़े फिरते दिन इस class में आप जुड़ेगा morning 6 a.m everyday Monday to Saturday के साथ साथ आपको बता दे दोस्तों हम cover क्या क्या करने वाले हैं आप जानते हैं आप इन बैच में common subject होते हैं mathematics तो सबलग common ही होता है तो यहाँ पर हम normal to high level लेके चलेंगी जिसमें में number system अब चाहे number system में आप कुछ भी पढ़ें चाहे आप number system में introduction of numbers पढ़ें number की पहचान पढ़ें चाहे आप remainder theorem पढ़ें चाहे आप unit place पढ़ें आप जो भी आउस पर 25 session करें हम सब कुछ करेंगे इस पर इसके बाद हम LCM HCF को लेंगे average ratio percentage fraction simplification measurement इसके साथ आपको बता दें और भी चीज़े है time and work यहाँ पर आपको मैं कराने वाला हूँ जिसमें time and work के साथ system और pipe को भी देखेंगे इसमें आपकी percentage के साथ simple interest compound interest mensuration बहुत ज्यादा important है क्योंकि हर बार paper में mensuration आया है geometry solid shapes जिसमें आप पढ़ेंगे घंघनाब शंकू data interpretation जिसमें statistics होगी mean mode median क्योंकि आप देखेंगे previous year को उठा के देखेंगे चाह educated चाह educated इसमें आप देख रहे होंगे हमेशा आपको stat से question मिले तो मैं stat भी cover कराऊँगा के साथ साथ आपको बता देए अलाग लेवल से भी question पूछे जाते जैसे dice problem यानि पासा calendar का सवाल binary number conversion counting of figures all पैड़ा के गवलिश्व जितने भी पैड़ा कोगी के concept से वो pretty set साथ में previous year के सारे question paper pretty session साथ में और moog test आपको दिये जाएंगे और यह सब आपको मिलेगा free of cost वेल बिल्कुल step by step यानि according to syllabus हम चलेंगे तो जल्दी से क्या करना है आपको like करना है share करना है subscribe करना है और साथ में telegram channel से जुड़ जाना है क्योंकि आपको सारे video तो वहीं मिलेंगी तो देर किस बात की अभी इस वीडियो को शेर करें channel को subscribe करें मैं दोस्तों किसा शेर करके नमसकार मच, good night, good morning, good evening, good afternoon जब भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं thank you मिलेंगे इस course में तब तक के लिए नमसकार